Negotiating का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। एक तो नेगोशिएट करने का जो काम होता है उसे Negotiating कहा जा सकता है। इसके अलावा Negotiating का अर्थ होता है नेगोशिएट करने वाला या नेगोशिएट करते हुए होना, यानी कि नेगोशिएट का ही प्रेजेंट पार्टिसिपल यानी आईएनजी फॉर्म होती है Negotiating. और नेगोशिएट का अर्थ होता है मोल भाव करना, समझौता करना, मोल तोल करना, समझौता बातचीत करना यानी कि समझौते के लिए कोई बातचीत करना, सुलझाना, सफल होना या सौदा करना। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि इसको लेकर दोनों पक्ष बातचीत कर रहे हैं तो आप कहेंगे the two sides are negotiating about it, the two sides are negotiating about it. या अगर आप ये कहना चाहें कि मैं एक नए अनुबंध के लिए बातचीत कर रहा हूं तो आप कहेंगे I am negotiating for a new contract, I am negotiating for a new contract. या अगर आप ये कहना चाहें कि दोनों देश शांतिपूर्ण समाधान के लिए बातचीत कर रहे हैं तो आप कहेंगे the two countries are negotiating for peaceful settlement, the two countries are negotiating for a peaceful settlement.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।